नमस्कार मैं हूँ बूपिन पथरिया और आप देख रहे हैं वाइटी मीडिया करते हैं आलो के भाव की बात सबसे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि जीन जगहों की अपडेट मुझे नहीं मिल पाती है और आप लोग उच जगह से वीडियो देखते हैं तो अगर आपको यहां की मंडी का भाव कमेंट में बताएंगे तो लोगों को बहां का भी भाव पता चल जाएगा तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि कमेंट में अपने यहां की मंडी का भाव जरूर बताएं जीजिगर के अप्रेट मैं नहीं दे पा रहा हूं तो शुरू करते हैं पानी मतलब पानी बरसे बरसाथ हो जाए तो थोड़ा सा रेट बद्राव आए तब तब तो मीद कम दिख रही है और फरुखाबाद में आज जो डंप का अलू जो है फरुखाबाद में खतम हो चुका है और ओड में जो विग रहा है वो ख्याती पुखराज विग रहा है आ सवा चार सो रुपया पाइकिट हाइब्रिड आलू और सब्सक्राइब आपका विग रहा है चार सब पशक्तर रुपए से लेके 500 रुपए पाइकिट की आसपास और अगर इसमें जो है यह बिल कोल्ट भाड़े की रेट है मतलब कोल्ड वाला इसमें इंक्लूड है अगर यह सुगर फिर अगर आलू है तो इसका रेट जो है कम से कम 30-50 रुपए तक ऊपर जा सकता है यह नर्माल आलू की रेट है वह सुगर फिर है तो 10-15 रुपए तक ऊपर हो सकता है इसके बाद बात करें हम कानपुर की तो कानपुर में आज आमदनी रही है 30-40 अगर बहुत अच्छा है तो 370 रुपए मन तक भी जा सकता है मतलब आमतर पर जो रहा है वह 300 से लेके 370 रुपए मन और सुगर फिर या और मतलब बढ़िया पार्टी काल हुआ है तो 10-20 रुपए उपर भी जा सकता है और वैसे याम तो रुपए 325 रुपए से लेके 370 रुपए मन के रेट है सिंदूरी और हाइन चला है आपका 400 से लेके 400 से लेके 400 रुपए मन सिंदूरी और हाइन चिप सोना भी लगवब जो है इसी रेट में जा रहा है जो मतलब उपर हो जाएगा और प्याज यहां पर चला है आपका 550 रुपए से लेके 700 रुपए मन तका और अगर बहुत अच्छा प्याज है तो 700 रुपए मन के उपर भी निकल सकता है और वैसे आम तो रुपए जो रेट हैं वो सारे 500 से लेके 700 रुपए मन और कानपुर में यह आलुपए दोनों की जे मन से बिखती हैं मन यहां पर बिखता है 40 किलो तो यह रेट जो हैं वो 40 किलो की रेट हैं बात करें लखनव की तो लखनव में आज आम दनी रही है 2000 से 6000 रुपए की एस्पास और यहां पर 50 सोना अलुप बिकरी है विकरी सिलो बताई लिए चिफ सोना यहां पर बिकरा है आपका 1000 रुपए से लेके 1100 रुपया कोंतल सुगर फ्री और बात करें सिधा इलावाद की तो इलावाद में आपका गोला अलुप नो सब रुपए से लेके हजा सुम प्टल्ब और लालालु यह भी विक रहा है क्वारे चुरी नात और जी फोट यह चल रही है आपकर 12 तो अभी थोड़ी दिल पहले ही मतलब अलाबाद में एक आलू मतलब तेरा चौदा पंदरा सो रुपए था है श्रीनाथ और आपका जीपोर अभी तेरा सो से चौदा सो रुपए है तोड़ी दिल पहले मतलब में लिए फरुखावाद में वहीं मतलब ख्याती बुखराज की आलू के रेट मतलब 475 पचाती रुपए लेकिन अभी 4047 रुपए पैखी है तो आलो के मतलब स्रैटली रेट जो और तो फोडि से जो है यहां पे ख्याती अगर है या ख्याती पुख़ाज या 302 बगरा जो है तो बहुत आपका चल दला है चार तो से लेके 500 रुपया पाइप इड़ के आसपास चला है और दिल्ली से भाव मिला नहीं है बात करें से लिए उत्राखंड की तो उत्राखंड हल्दवानी में आपका सुगर फिरी साइटिस सत्तान है वो चला है 1100 रुपय कोंतल के आसपास और चिपसोना चला है आपका यहारा सबदीश रुपय कोंतल के आसपास यहां पर priced शल ला है यहां पर अथारा सवसार लेखे 25 के बढ़े हुए हैं कानफूर में भी रेट बड़े हैं और यब रेस पड़े हुए हैं और ज्ए अजडे बढ़े हैं प्याज की रिट मतल्स वहीं है है तो गुजरात दिसां में पुखराज आपका चला है तीन सो पच्छात्र वाइसे के यहां पर आसी किलो की तास से विक्री होती है लेकिन मुझे बहुत जो है पैकिट में दिया गया है यह उसमें भी मिला था तो मुझे लगा कि आसी किलो के तो थोड़ा सा पचक्तर वुपई से लेके 425 रुपया पाइकिट और बास्षा भी रहा है आपका 500 से लेके 525 रुपया पाइकिट यह हो गया आपका फुक्राज और बास्षा बात करें मुंबई की तो मुंबई में आमदानी बताई कि यहां चोविस से पच्छीस गाड़ी के आसपास और यहां पर सैंस्टी स्तान में जो है आलो बिकरा है आपका 11 सारी 1000 रुपय से लेके 13 रुपया पुंतल तो जो निवल वाले हैं वह तो बात करें बिहार के तो बिहार गुलाबा में सफेद आलो आपका भीतर है 11 से लेके सफेद आलो एक हजार से लेके 1100 रुपया पुंतल और आलन्रंड विकरा है आपके 1150 रुपय से लेके 12 सारी कौंतल बात करें समस्ती पुर की तो संस्ती पुर में आपकра 520 रुपए से लेके 530 रुपः पाइकिट और पाइकिट का बेंडिन मिलता है यहां पर पचासकेणों आपको और बरदमार में आपका 515 रुपए से लेके 535 रुपए पाइकिट चल्याहिए तो आज इतनी जगह सही अप्रेट मिली थी और बाकी कुछ जगह से अप्रेट आज नहीं आपाई तो अगर जो लोग मतलब दूसरी जगह देख रहे हैं जो इस जगह से अलग के लोग हैं अगर उनको अपनी मन्ली की अप्रेट पता है तो प्लीज कमेंट में जनूर बताए तो उससे क्या होगा दूसरे किसानवाईयो लोगी उसका फाइदा मिल सकता है तो अब वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करें शेयर करें कमेंट करें और अगर आप फेस्बुक यूज करतें तो फेस्बुक पर बाइटी मीडिया पेज को लाइक कर सकते हैं बहां से भी आपको यही ख़बरे मिलती हैं या बा तो इसी को साथ मैं अपनी बात खत्म करता हूं धन्यवाद